हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि आप कैसे किसी पर्टिकुलर बैंक के खिलाफ रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया के लोकपाल या फिर जिसको Ombudsman भी कहा जाता है उसके पास अपनी शिकायत भेज सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आपको बहुत ही ज़रूरी ये बताना चाहूँगा कि जिस बैंक का नाम आप इस वीडियो के टाइटल में देख रहे हैं उससे रिलेटेड मैंने पूरी जानकारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दी हुई है, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़िए। तो फ्रेंड्स देखिए, banking ombudsman के पास आप अपनी शिकायत भेजें तो उससे पहले banking ombudsman क्या बोलता है ये मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहूँगा। Banking ombudsman बोलता है, one can file a complaint before the banking ombudsman if the reply is not received from the bank within a period of one month after the bank concerned has received one's complaint, or the bank rejects the complaint, or if the complainant is not satisfied with the reply given by the bank. तो फ्रेंड्स, ये लोकपाल की ऑफिशियल वेबसाइट में ये लिखा है और इसका मतलब मैं आपको हिंदी में बताना चाहूँगा कि जब आप पहली बार अपनी शिकायत अपने बैंक के पास देते हैं और अगर आपकी शिकायत को बैंक रिजेक्ट कर देता है बिना उस पर कोई काम किए, तो आप banking ombudsman को कांटेक्ट कर सकते हैं। या फिर समझ लीजिए कि आप जो शिकायत देते हैं उस पर जो कार्रवाई की है बैंक ने उससे आप संतुष्ट नहीं है, या फिर जो आपको जवाब मिला है बैंक की तरफ से उससे आप संतुष्ट नहीं है, तो आप banking ombudsman के पास अपनी शिकायत भेज सकते हैं। या फिर जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि जिस दिन आपने बैंक के पास अपनी शिकायत दर्ज की उसके बाद अगर एक महीने तक उस शिकायत पे कोई भी कार्रवाई नहीं होता या फिर आपको कोई बैंक की तरफ से जवाब नहीं मिलता, तो आप अपनी शिकायत डायरेक्ट banking ombudsman के पास भेज सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले और अपनी शिकायत को banking ombudsman के पास भेजने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आपको क्या करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है, हर बैंक में जो डिपार्टमेंट रहते हैं वो बटे हुए रहते हैं। मतलब जैसे समझ लीजिए कि एक पर्टिकुलर कर्मचारी जो बैंक का रहता है वो जितनी भी एफडी से रिलेटेड शिकायत है या फिर एफडी से रिलेटेड काम है वो करता है। दूसरा कर्मचारी हो सकता है कि चेकबुक से रिलेटेड सब काम करता हो। तीसरा कर्मचारी हो सकता है क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड काम करता हो। तो जो भी आपकी परेशानी है आप सबसे पहले उस कर्मचारी के पास जाइए और उससे बोलिए कि ये ये मेरी प्रॉब्लम है, आप इसको ठीक कीजिए। तो फ्रेंड्स, हो सकता है कि जो सामने वाला कर्मचारी है आपसे एक दो दिन का समय ले। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तो ज़्यादातर केसेस में ये देखा है कि उन लोग कुछ ही घंटों में आपका काम कर देते हैं, पर कई बार कुछ ऐसे केसेस रहते हैं जिसमें एक दो दिन का समय लग सकता है।
तो मैं यही बोलूँगा फ्रेंड्स, आप उस कर्मचारी को एक दो दिन का समय दीजिए और समझ लीजिए कि आप एक दो दिन बाद जाते हैं और आपकी शिकायत वैसी की वैसी ही रहती है, मतलब कोई काम ही नहीं हुआ रहता, तो अब आपको उस कर्मचारी से बहस करने की या उससे बात करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप सीधे उस बैंक के, यानी कि आपके बैंक के ब्रांच मैनेजर के पास चले जाइए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि बैंक के ब्रांच मैनेजर से मिलने पे कोई रोक टोक नहीं है। आप अपने बैंक के ब्रांच मैनेजर से डायरेक्ट मिल सकते हैं, अपनी शिकायत उसको दे सकते हैं। तो ऐसा कोई भी रूल नहीं है कि आप बैंक के ब्रांच मैनेजर से नहीं मिल सकते। तो फ्रेंड्स, जब आप बैंक के ब्रांच मैनेजर से मिलने जा रहे हैं तो आप एक आवेदन अपने साथ ज़रूर लेके जाइए, हिंदी, इंग्लिश या फिर रीजनल लैंग्वेज जो भी है आपकी उसमें, और इस आवेदन की एक फ़ोटोकॉपी भी ज़रूर करवा लीजिए। अब आपकी जो भी प्रॉब्लम है आप ब्रांच मैनेजर को बताइए, साथ साथ में अपना आवेदन भी ब्रांच मैनेजर को दीजिए। अब फ्रेंड्स, आपने जो आवेदन की फ़ोटोकॉपी कराई हुई है उस पर उस ब्रांच मैनेजर से इस टाइप का सील और सिग्नेचर ले लीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। तो आपके आवेदन में जो सील और सिग्नेचर मिल गया, ये आपकी रिसीविंग कॉपी हो गई। कुछ बैंक ऐसे हैं जो हाईटेक टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं और आपकी शिकायत कंप्यूटर पर दर्ज करते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे बैंक ज़्यादातर आपकी शिकायत जो कंप्यूटर पर दर्ज करते हैं तो कंप्यूटर ही आपकी कंप्लेंट का एक रेफरेंस नंबर जनरेट करके देता है और ये जो रेफरेंस नंबर है आपको इस टाइप का कुछ कागज़ में लिख के दे दिया जाता है और बैंक की इस टाइप की सील लगा के दे दी जाती है जिसमें डेट लिखा रहता है और बैंक का जो शहर है उसका नाम लिखा रहता है। तो ये आपकी रिसीविंग कॉपी हो गई। तो फ्रेंड्स, एक बार जब आपको रिसीविंग कॉपी मिल गई तो ब्रांच मैनेजर से आप पूछिए कि इसमें कितना दिन लगेगा। तो हो सकता है ब्रांच मैनेजर बोले कि तीन से चार दिन का समय लग सकता है या दो दिन लग सकता है, जो भी है आप उतना समय ब्रांच मैनेजर को दीजिए और ज़्यादातर केसेस में ब्रांच मैनेजर आपकी जो शिकायत है वो पूरी तरीके से दूर कर देते हैं। पर फ्रेंड्स, जैसे समझ लीजिए कि आपने जितना टाइम दिया ब्रांच मैनेजर को या ब्रांच मैनेजर ने जितना टाइम मांगा था उसके बाद भी आपसे आ, मतलब कोई भी आपको कोई सॉल्यूशन नहीं मिला, आपकी शिकायत वहीं की वहीं है, तो अब आपको आपके बैंक के चक्कर काटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको ब्रांच मैनेजर से बात करने की ज़रूरत है, ना ही आपको किसी कर्मचारी से बात करने की ज़रूरत है। अब हम डायरेक्ट दूसरे स्टेप की तरफ जाएंगे, वो ये है कि अब आप अपने शहर के या फिर अपने स्टेट के नोडल ऑफिसर को डायरेक्ट कांटेक्ट कीजिए। तो फ्रेंड्स, अपन को जैसे मैं आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की नोडल ऑफिसर की लिस्ट है। तो इस टाइप की एक लिस्ट नोडल ऑफिसर की आपको अपने बैंक से रिलेटेड निकालनी है। जैसा कि मैंने इस वीडियो के में पहले ही बताया कि इस आपके जो बैंक है, यानी कि मतलब इस वीडियो में जो बैंक का नाम लिखा है टाइटल में, उससे रिलेटेड मैंने पूरी जानकारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दी है। तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर पढ़िए, वहाँ पर आपको लिंक ज़रूर मिल जाएगी आपके बैंक के नोडल ऑफिसर की लिस्ट की, या फिर आपको कैसे आगे बढ़ना है उससे रिलेटेड पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर पढ़िए। फ्रेंड्स, नोडल ऑफिसर की जो लिस्ट है वो निकालना बहुत ही बहुत ही आसान है। मैं आपको बताना चाहूँगा कैसे निकाला जाता है। जैसा समझ लीजिए आपका बैंक है पंजाब नेशनल बैंक, तो आप यहाँ पर लिखिए Punjab national bank nodal officer. ये देखिए गूगल पे आप सर्च कीजिए। एक बार जब आप Punjab national bank nodal officer search करेंगे गूगल पे, तो पहले या दूसरे नंबर के रिजल्ट पे आपको आपके बैंक के नोडल ऑफिसर की लिस्ट मिल जानी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो पहली लिंक है मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ये जो अगला पेज खुलेगा उसमें देखिए आपको क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इनका जो ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म है उसमें लिखा हुआ है customer are requested to approach the branch manager in case of any grievances, if not satisfied they may escalate the issue to. तो देखिए यहाँ पर भी लिखा हुआ है कि डायरेक्ट कस्टमर अपने प्रॉब्लम से रिलेटेड बैंक के ब्रांच मैनेजर से मिल सकता है बिना कोई रोक टोक के, और उसके बाद भी अगर उसकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो अब वो ब्रांच मैनेजर के ऊपर जो ऑफिसर्स है उनके पास अपनी शिकायत भेज सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, लेवल वन है जो सर्कल हेड है, यहाँ पर चीफ होस्ट लिस्ट है। मैं आपको पंजाब नेशनल बैंक की दिखा रहा हूँ। आपके भी बैंक का या फिर इस वीडियो के टाइटल में जिस बैंक का नाम लिखा हुआ है उससे रिलेटेड सब इन्फॉर्मेशन इस डिस्क्रिप्शन पे आप जरूर पढ़िए उसको। तो देखिए इस टाइप की लिस्ट है चीफ होस्ट ऑफिसर्स की। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक सर्कल हेड लिस्ट है, तो आप अपना जो शिकायत है डायरेक्ट सर्कल हेड को कर सकते हैं। ये देखिए इनका यहाँ पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, सर्कल हेड का नाम दिया है, यहाँ शहर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस भी आप शहर के हैं या फिर जिस भी आप संभाग के हैं उसी के सर्कल हेड को आप कांटेक्ट कीजिएगा। जैसे फॉर एग्जांपल समझ लीजिए कि आप अमृतसर में रह रहे हैं और आप आगरा के कर रहे हैं तो उसमें तो काम नहीं होगा। अमृतसर का बैंक में है या फिर अमृतसर जो इनका मतलब सर्कल है उसमें जितने भी और भी जगह आती हैं उस जगह के हैं आप, तो आप अमृत के अमृतसर के सर्कल हेड को कांटेक्ट कीजिए, या फिर आप डायरेक्ट अपने बैंक से पूछिए या फिर उनके कस्टमर केयर में पूछिए कि आपका ये जो पर्टिकुलर बैंक है वो कौन से सर्कल के अं, अं, अंडर में आता है। तो जो भी आपका सर्कल है उस उसके आप हेड को कांटेक्ट कीजिए और इन लोग आपकी पूरी शिकायत दूर करने की कोशिश करेंगे। इनकेस जैसे समझ लीजिए सर्कल हेड भी आपकी शिकायत नहीं दूर कर पाता तो उस केस में आपको Zonal मैनेजर को कांटेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए Zonal मैनेजर की भी लिस्ट है यहाँ पर। Zonal मैनेजर्स और बड़ा होता है सर्कल हेड से। तो देखिए जो भी आपका है मतलब ऑफिस, जोनल ऑफिस आपके बैंक का या आपका बैंक जिस भी जोन में आता है उससे रिलेटेड जो भी यहाँ पर शहर की लिस्ट दी हुई है, आप उसको कांटेक्ट कीजिए, या तो आप ईमेल के थ्रू कर सकते हैं या फिर आप इनको फ़ोन कर सकते हैं। मैं तो ये बोलूँगा फ्रेंड्स कि आप ईमेल कीजिए, भले ही आप ये जोनल मैनेजर को कांटेक्ट कर रहे हो या फिर सर्कल ऑफिसर को कर रहे हो या फिर ये चीफ होस्ट को कर रहे हो, आप ईमेल कीजिए या फिर पत्र लिखिए। और पत्र या ईमेल जब आप करेंगे तो इसकी कॉपी आप ज़रूर लगाइए, ये जो रिसीविंग कॉपी आपको मिली है। तो इससे ये क्लियर हो जाएगा उन लोगों को भी कि आपने बैंक में अपनी शिकायत दी थी पर बैंक ने उचित कार्रवाई नहीं की या फिर जो भी आपको बैंक की तरफ से जवाब मिला है उससे आप संतुष्ट नहीं हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, लेवल थ्री है एक जनरल मैनेजर हेड ऑफिस। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तो अभी तक यही एक्सपीरियंस किया कि ये सर्कल हेड, जोनल मैनेजर या फिर जिनको बोलते हैं नोडल ऑफिसर, इन लोग आपकी शिकायत का निपटारा कर ही देते हैं। पर जैसे समझ लीजिए इन लोग भी नहीं कर पाते तो अब आप डायरेक्ट जनरल मैनेजर को आ, मतलब कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक ही जनरल मैनेजर है और ये ऑल ओवर इंडिया के जितने भी कंप्लेंट्स हैं उसको उनको हैंडल करेंगे। जैसे ये लिखा है प्रिंसिपल नोडल ऑफिसर, मतलब ये नोडल ऑफिसर के भी ऊपर है, और तो उनको आप ये ईमेल कर सकते हैं या फिर उनसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं या फैक्स कर सकते हैं उनको या फिर डायरेक्ट लेटर लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब आप इनको कांटेक्ट कर रहे हो तो एक बात का ध्यान रखिए कि ये कॉपी तो अटैच करिएगा ही, रिसीविंग कॉपी, साथ साथ में जो आपने ये सर्कल हेड और जोनल मैनेजर को ईमेल पत्र जो भी लिखा था उसकी भी एक कॉपी इनको भेजिएगा, ताकि इनको भी क्लियर रहे कि आपने ब्रांच मैनेजर के बाद लेवल वन, लेवल टू को कांटेक्ट करने के बाद ही लेवल थ्री को कांटेक्ट किया है। आप डायरेक्ट ऐसा मत करिए कि ब्रांच मैनेजर से आपका काम नहीं हुआ तो आप डायरेक्ट इनको ईमेल कर रहे हैं, ऐसा मत कीजिएगा। लेवल वन ऑफिसर को कीजिए, लेवल टू ऑफिसर को करिए। इन तीनों में से कोई एक ऑफिसर तो आपकी कंप्लीट प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा, पर जैसे समझ लीजिए आपकी तब भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो अब अपन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के Ombudsman को अपनी कंप्लेंट भेज सकते हैं। तो देखिए friends, reserve bank of India के Ombudsman या फिर लोकपाल को कंप्लेंट भेजना है तो आप RBI Ombudsman सर्च कीजिए गूगल पे, और यहाँ पर ये जो पहला रिजल्ट है इसको खोलिए। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा है एड्रेसेस ऑफ banking ombudsman, तो इस पर क्लिक कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो banking ombudsmen है उनके जो सेंटर है वो कहाँ कहाँ के एरिया को हैंडल करते हैं वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे समझ लीजिए भोपाल का जो Ombudsman ऑफिस है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, वो पूरे मध्य प्रदेश के जितने भी बैंक्स हैं उनकी कंप्लेंट हैंडल करेगा। या फिर जैसे समझ लीजिए फ्रेंड्स कि आप तमिलनाडु में कहीं पर रहते हैं या फिर यूनियन टेरिटरी ऑफ पुदुचेरी में रहते हैं या फिर अंडमान निकोबार में रहते हैं, तो आपको चेन्नई के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के Ombudsman को अपनी शिकायत भेजनी पड़ेगी।
या फिर फ्रेंड्स जैसे समझ लीजिए कि आप वेस्ट बंगाल या सिक्किम के रहने वाले हैं या फिर आपका बैंक वहाँ पे है तो आपको reserve bank of India Kolkata को भेजना है अपनी शिकायत। फ्रेंड्स, आप बिल्कुल भी ऐसा मत करिएगा कि जैसे समझ लीजिए आपका बैंक वेस्ट बंगाल या सिक्किम के किसी शहर में है और आप अपनी शिकायत समझ लीजिए मुंबई के Ombudsman को भेज रहे हैं, ऐसा करेंगे तो आपकी बहुत हाई चांसेस है शिकायत रिजेक्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको यही बोलूँगा कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है, आप सबसे पहले तो ये देखिए कि आपका जो शहर है कौन से सेंटर के अंडर में आता है रिज़र्व बैंक के, और उसके बाद ही अपनी शिकायत भेजिए। तो फ्रेंड्स देखिए, समझ लीजिए जैसा कि मैं मध्य प्रदेश में हूँ और मुझे समझ लीजिए जिस भी बैंक से प्रॉब्लम है तो मैं reserve bank of India Bhopal को कांटेक्ट करूँगा और इनको कांटेक्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है ईमेल। तो आप उनको ईमेल करिए और ईमेल पे अपनी पूरी परेशानी लिखिए, साथ साथ में ये रिसीविंग कॉपी लगाइए और इन तीनों को जो आपने सर्कल हेड, Zonal मैनेजर या फिर नोडल ऑफिसर या फिर जनरल मैनेजर को जो भी अपना करस्पॉन्डेंस किया था, इसकी एक कॉपी लगाइए ज़रूर रिज़र्व बैंक के पास और उनको भेज दीजिए। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इनका टेलीफोन नंबर भी है, तो आप टेलीफोन नंबर पे चाहे तो इनसे बात कर सकते हैं, पर मैंने ज़्यादातर केसेस में यही देखा है कि जब आप टेलीफोन पे इनसे बात करते हैं तो लोग बोलते हैं कि आप अपनी शिकायत या तो ईमेल कर दीजिए या फैक्स कर दीजिए या फिर वाया स्पीड पोस्ट भेज दीजिए या फिर पोस्ट के थ्रू भेज दीजिए। तो मैंने तो सबसे अच्छा वे रिज़र्व बैंक को कांटेक्ट करने का यही देखा है कि आप उनको ईमेल कर दीजिए और ईमेल जब आप करते हैं और अगर आपकी शिकायत उन लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आपको कुछ समय बाद उनकी तरफ से एक यूनिक कंप्लेंट नंबर मिल जाता है और इसका मतलब ये होता है कि उन लोगों ने आपकी शिकायत पे काम चालू कर दिया है। तो रिज़र्व बैंक एक्चुअली आपके और बैंक के बीच में मीडिएटर का काम करेगा और जो भी करस्पॉन्डेंस बैंक और आपके बीच में रहेगा उसकी एक कॉपी रिज़र्व बैंक के पास भी जाएगी। तो फ्रेंड्स ईमेल के थ्रू करिए, इनकेस अगर आपको लगता है आप ईमेल नहीं कर पाएंगे तो आप नॉर्मल पोस्ट से उनको भेजिए। जैसे यहाँ पर देखिए एड्रेस लिखा हुआ है, तो इनके एड्रेस को पूरे सही तरीके से लिखिए और इसकी ये जो रिसीविंग कॉपी मिली उसकी फ़ोटोकॉपी भी भेज दीजिए। साथ साथ में हो सके तो इनको जो आपने कांटेक्ट किया था उसकी भी एक कॉपी भेज दीजिए, या फिर आप फ्रेंड्स अगर फैक्स कर सके तो फैक्स कर दीजिए। तो फ्रेंड्स मैंने तो ज़्यादातर यही देखा है, 99% चांसेस यही हैं कि एक बार आपकी रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया के पास कंप्लेंट पहुंच गई तो 99% चांसेस है कि आपकी जो प्रॉब्लम है कम्प्लीटली दूर कर दी जाएगी। पर जैसे समझ लीजिए कि आप उसके बाद भी रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया के मीडिएटर के रूप में काम करने के बाद भी आप संतुष्ट नहीं हैं, तो फिर उस केस में फ्रेंड्स आपको फिर कोर्ट जाना पड़ेगा। मतलब लॉ का सहारा लेना पड़ेगा, तो फिर उसके बाद आप लॉयर वगैरह से बात कर सकते हैं। पर फ्रेंड्स, मैंने इसके पहले रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया के पास दो या तीन बार कंप्लेंट खोला हूँ मैंने, और रिज़र्व बैंक ने मेरी पूरी मदद की है, Ombudsman ने, और मेरी जो भी प्रॉब्लम थी कम्प्लीटली सॉल्व कर दी गई है। तो मैं आपको बता सकता हूँ 99% चांसेस यही हैं कि जो भी आपकी शिकायत है उसका जो भी सॉल्यूशन है रिज़र्व बैंक आपको जो भी उसके रूल्स हैं उसके हिसाब से निकाल के दे देगा और आपकी जो भी शिकायत है कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ तो सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.